पूरत जांगे परा तू सेल तू भी इसके फ्लैट है यह दिखें यहां पर टॉइंगों की चैन लिविंग रूप की साइज है दासवाइश सोला की तूक है बढ़िया सा लिविंग रूप है सबसे बड़ी बाद है तू भी इसके में एक बड़ी सी बालकानी मिल रही है डे में इसके ăngक्माइस की साइज है 9 3 x 3 ga cam यानी काफी बढ़ी है और दो फूट की फ्लावर बैट भी साथ में हैं ये साइज काफी बढ़ी हो जाती है अभी यह देखें, यह कीचन यहाँ पर और कीचन के साथ में यह नव फूट एक इक वाई चौड़ा फूट का कीचन है, तो यहाँ पर डाइनिंग स्पेस आ जाएगी, साथ में स्टोरूम भी काफी बढ़िया है, कई 2BS की फ्लेट में स्टोरूम अभी नहीं आते हैं, इसमे सबसे अच्छी बात है यह देखेंगे, वास एरिया भी काफी बढ़ा है, वास एरिया लगता है, पांच एक बाई पांच का, 2BS के फ्लेट में जंगी परा के लिए काफी अच्छा है, सेंपल फ्लेट भी बढ़िया बनाया है, 2BS के है, तो इसकेंडर हम देखेंगे, पहला यह बेटरूम में, 9, 6, 2, 1, 10 को का, और इसमें सबसे अच्छी बात है, इसमें यह स्टेंडिंग बात है, लेकिन यह वाटरॉप स्पेस मिल रहा है, वाटरॉप स्पेस यानि कि वाटरॉप के लिए अलग जगा, यानि कि हम लोग हुजा कि में उसको खांचो कहते है, यह जाएगा, यह बेटरूम में, वो पुरा में खुला मिलेगा, वो बेटरूम में से जगा कानेगा, सार लोबार दस का जगा, उमको डाइक लिए वाटरॉप के लिए अलग स्पेस है, अभी अब दूसरे बेटरूम में जाएँगे, यहाँ पर देखिए यह दूसरा बेटर वाटरूस में बीटनी है कि उसमें, अम डो कबाट रख सकते हैं, वाटर बंदर चला जाएगा, तो फ्लैक में जगा बचेगे, साथ में यह एटेज है, साथ छे बाई, चार छे का, ऐसा बिल्डर हमने बना के देंगे, फिकिंग भी अच्छे है, फॉलिटी भी अच्छी ह फ्लैट है, उसके लिए काफी बढ़िया है, फिर देखिए, अब यह लोग फिर एक बार बहार जा रहे हैं, यह कॉमन है, कॉमन में यहाँ पर कॉमन वास बसेन आ गया, और यहाँ पर कॉमन ट्वालेट आ गया, पांच फूट दो इस बाई, चार फूट नव इस का, यह फिर एक बार हम ड्रीखुम में आते हैं, तो बढ़िया सा प्रैड बनाया है, तो बी इस के का, थैंक यू